पीनट भेल, शेंगदाने का भेल, या फिर आसान भाषा में कहूँ तो चखना। हाँ, बहुत लोग ये भी कहते हैं। रेस्टोरेंट में भी सबसे ज़्यादा यही चलता है। और सही बताऊँ, बनाना इसे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। हाँ, बस एक चीज़ है जो इसे बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है, सब्जियों को बारीक काटना। बहुत लोग को ना सब्ज़ी बारीक काटने में बड़ी दिक्कत आती है, तो उनको मैं बस यही बताऊंगा कि इसमें जो सब्ज़ी जाएगी वो सब के सब एकदम बारीक कटे रहने चाहिए। और आप देख भी सकते हो कि मैं प्याज को कितना ज़्यादा बारीक काट रहा हूँ। और प्याज के साथ कुछ और सब्जियाँ भी लेनी है, जैसे टमाटर। मैंने तीन टमाटर ले लिया है। और टमाटर भी बड़े बड़े काटने से काम नहीं चलेगा, टमाटर को भी जितना बारीक काट सकते हो उतना बारीक काट डालो। और टमाटर के साथ मैंने ले लिया है चार से पाँच मिर्ची, और मिर्ची को भी एकदम बारीक काट लेंगे। फिर सब्ज़ी वब्जी बारीक काटने के बाद मैंने पैन में डाल दिया है तेल, और तेल गर्म होने के बाद डाल दिया है शिंगदाना। इसे तेल में पका लो अच्छी तरह से, लगातार चलाते रहना वरना ये जलता भी बहुत तेज़ है। वैसे आप इसे बिना तेल के भी सेक सकते थे, लेकिन उसमें ना थोड़ा और ज़्यादा वक्त लग जाता है, इसलिए मैंने फटाफट करने के लिए ऐसे ही कर लिया। फिर अच्छी तरह से सेकने के बाद इसे निकाल लो और इसमें डाल दो बारीक कटे हुए प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, और ये नमक मिर्ची तो अपने टेस्ट के हिसाब से डालना, ये मत कॉपी कर लेना। फिर आधा चम्मच चाट मसाला भी डाल दे रहा हूँ और धनिया। वैसे ये चाट मसाला और धनिया भी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दोगे ना तो ज़्यादा बेटर है। फिर इसे कर लो मिक्स मिक्स मिक्स। अगर चम्मच से मिक्स करने में दिक्कत हो रही तो कोई बात नहीं, हाथ से मिक्स कर लेना। अब बस और कुछ नहीं मिलाना है, बस इसे निकाल लेना है। और इसे जितना जल्दी खा के ख़त्म कर सकते हो ना उतना जल्दी खा लेना, क्योंकि ये फ्रेश ज़्यादा अच्छा लगता है। और यकीन मानो दिखने में जितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ना, खाने में उससे ज़्यादा है। और आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना।